चाइनीज़ खाना तो हर किसी को बहुत पसंद आता है और वही खाना यदि पाँच मिनट में बन जाए तो कौन नहीं इसे बनाना और खाना चाहेगा। और ये इतनी लाजवाब होती है कि बार बार इस रेसिपी को आप ट्राई करेंगे और मज़े से खाएंगे। तो सबसे पहले हम यहाँ पर एक लीटर के करीब पानी को बॉईल कर लेंगे। पानी में बॉईल आते ही गैस को बंद कर देंगे और इसमें डालेंगे हम Chings secret just soak veg hakka noodles. जी हाँ, इन noodles को बॉईल करने की ज़रूरत नहीं होती है, सिर्फ हमें यहाँ पे इन्हें उबलते हुए पानी में सोक करना है और हमारी ये बहुत ही टेस्टी noodles बनकर तैयार हो जाती हैं। तो इसे इस तरह से हमने पानी में डाल दिया है गर्म और इसे ढक के पाँच मिनट के लिए साइड में रख दें। जब तक हमारी यहाँ पे noodles सोक हो रही हैं तब तक हम यहाँ पे कुछ वेजिटेबल्स चॉप कर लेते हैं। तो जो भी घर में आपकी सब्जियाँ अवेलेबल हैं या जो अपनी फैमिली या फिर बच्चों को खिलाना चाहते हैं उन्हें आप यहाँ पे इस तरह से स्लाइस चॉप जैसे भी आपको चाहिए वैसे कर लीजिए। तो इस तरह से जब तक हमारी noodles सोक होंगी तब तक में हमारी प्रिपरेशन हो जाती है, ताकि हम झटपट से जब मन चाहे तब इन्हें बनाकर एंजॉय कर सकते हैं। तो मैंने इस तरह से कैप्सिकम, प्याज और गाजर को जूलियन में कट कर लिया है। अब मैं यहाँ पर बारीक बारीक इस तरह से जिंजर जूलियन भी कर रही हूँ और साथ ही हम यहाँ पे garlic को भी चॉप कर लेंगे, इससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा इसमें। और यदि आप चाहें तो यहाँ पे जिंजर garlic का पेस्ट भी यूज़ कर सकते हैं। अब मैंने यहाँ पे थोड़ी सी cabbage को भी चॉप कर लिया है। अब हम एक कढ़ाई में कुछ तेल को गरम कर लेंगे और उसमें कटी हुई सब्जियों को डाल देंगे। सबसे पहले हम प्याज, लहसुन और जो हमने अदरक कट की थी उसे हम हल्का सा यहाँ पे सौते कर लेंगे। हाई फ्लेम पे इसे सौते करें और हल्का सा ही इसे कुक करना है। अब हम बाकी की बची हुई सब्जियां भी इसमें डाल देंगे और उसे भी कुछ सेकंड के लिए ही हाई फ्लेम पर हमें इन्हें पकाना है। ध्यान रखें इन्हें ओवर कुक ना करें। सब्जियों का क्रंच इसमें बना रहना चाहिए, जिससे ये बहुत ही हेल्दी भी रहती हैं और टेस्टी भी लगती है। पाँच मिनट हो चुके हैं। अब हम ढक्कन को हटा देंगे और इन सोक की हुई noodles को हम एक छलनी में डालकर इसका गर्म पानी इससे अलग कर देंगे। तो इस तरह से बर्तन के ऊपर छलनी रखें और गर्म पानी से इसे निकाल लें और इमीडिएटली इसे आप रूम टेम्परेचर या टैप वाटर से इस तरह से वॉश कर लेंगे। तो आप देख सकते हैं सिर्फ सोक करने से ही हमारी ये noodles कितनी खिली खिली और परफेक्ट सॉफ्ट हो चुकी है। अब इन सोक की हुई noodles को हम कढ़ाई में डाल देंगे जिसमें हमने सब्जियों को पकाया है और साथ ही में डालेंगे Chings secret chowmein masala जो इसके टेस्ट को और भी इन्हांस करेगा और इसे एक से दो मिनट के लिए हम यहाँ पर इसे कुक कर लेंगे। तो अच्छे से इसे हमें यहाँ पे मिक्स कर लेना है और बहुत ही झटपट से बिना झंझट के हमारी ये noodles बनकर तैयार हो चुकी हैं, जो कि टेक्सचर में बहुत ही खिली खिली बनी है और बिना किसी झंझट के हमने झटपट से इन्हें बना भी लिया है। तो एक बार इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें। इस रेसिपी को ट्राई करने के बाद में अपने एक्सपीरियंस हमारे साथ ज़रूर शेयर करें और इसके बाद में हम आपके लिए और भी एक बहुत ही मज़ेदार सी रेसिपी लेके आने वाले हैं जो कि आपको बहुत पसंद आएगी, क्योंकि वह 98% गेहूं के आटे से बनी हुई है। तो इस रेसिपी के लिए हमारे साथ बने रहें ताकि हम आपके लिए इसी तरह की टेस्टी, हेल्दी और इंटरेस्टिंग रेसिपीज़ लाते रहें। Thank you.